बदोही में ससुर और बहू के अवैद संबन्द के कलंकित करने का मामला बदोही जनपत के गोपी गंज ठानाक शेत्र से काम वासना की बड़ी खबर मुंबई से लोटे पुत्र ने अपने पिता और उसकी रखेल के खलाफ की शिकायत मुख्यमंत्री के कार्याले पर भी भूख हर्ताल के चैतावनी पिता की रखेल बहू ने पती के खलाफ मुंबई में दर्श कराई है बदोही संबाद दाता एके फारु की द्वारा की गई रपोर्ट उतर प्रदेश की जनपत बदोही से जो मामला सामने आया है उसने ससुर और बहू के रिष्टे को कलंकित करतार तार कर दिया है ससुर अपनी बेटे की ना मौझूद्गी में बहू को अकेले होने का फायदा उठाता है बेटे की शादी के पहले ही ससुर अपनी पूर्व प्रेमिका से ना बालिक अवस्था में ही अपनी बेटे की शादी 11 वर्ष की ही अवस्था में करा कर 22 वर्ष ये बहु से अवैद संबंद बनाय हुए है जबकि पिता की उम्रसीमा लगबक 35 वर्ष से अधिक है ठकहार कर युवक मुंबई से भधोही अपने घर आकर इस पी कार्याले पहुचकर प्रार्थना पत्र सौंपते हुए अपनी पत्नी और पिता के अवैद संबंद को लेकर मामले की शिकायत की है जैसा की चल रही स्क्रीन पर प्रकाशित खबर अकबार में देखा जा सकता है फिलहाल बुक्त भोगी पुत्र ने बताया है कि वे यह मुंबई में ही रहता है और मेरी पत्नी और पिता आपस में पति पत्नी की तरह से ही रहते हैं और मेरे पिता जी मेरी पत्नी की कई बार गर्ण बात भी करा चुके हैं. वही शिकायती पत्र में. पुत्र ने फर्याद लगाते वे कहा है कि मैंने वर्शूं 1996 में शादी कर ली है और मेरे दो बच्ची भी हैं. लेकिन फिर भी मेरे पिता अपनी रखैल को जबरदस्ती मेरे पत्मी बनाना चाहते हैं। पीडित ने एस पी को शिकायती पत्र देकर मामले की जाच कराकर न्यायोचिक कारवाही की मांकी है। अब देखते हैं कि इस मामले में प्रशासन कैसे दूद का दूद और पानी का पानी करता है। और थाना गोफिगंज होता है और हमारा तशीर ग्यानपूर है। सर, मैं अभी इस में उत्रफजिस में हूँ, गोफिगंज थाने के पास में। मैं परवाने के लिए बंबरी रता हूँ और यहां मेरा गाउं में आना ना के बराबर होता है पिछले 25-45 सालों से। मैं मेरे गाउं के घर में नहीं गया हूँ, लेकिन दोगजा बीच के अंत में मुझे मालूम पड़ा कि मेरे पिता जी ने एक अनिता देवी दूबे जो की नोहां भीहरी निर्जापूर जीले की है। वो उसने सिकायट किया कि वो मेरे पांच बच्चों की मा बनी थी और मैंने उसका गरपात करवा दिया था। हखीकत यह है कि मैं पिछले 25-45 सालों से के आसपास हो गया मैं उस घर में गया भी हूँ, पिछले 7-8 सालों में गरपात कैसे हो रहा है। अब गरपात हैं, इसका बाप उसका बाप है हूँ गरपात है, और मेरे ओंप शिकायट की जा रही है। अब क्योंकि मेरे पीटांटी में से रचारकारी नोकरी में थे रिटार्यार हैं, और मेरे शादी दूबारा नहीं कर सकत Estados अका hemmadadadad tekrar mendhati here, जनल्याらा है है। कि इन्हों ने उसको जब से यहां पेलाते हैं 25 सालों से उसको रखे हुए हैं और जब वो आई थी 1982-83 के पास में तो उसमें उसकी उम्र बावी से पच्छी साल थी और मेरे पिता जी के उम्र उसमें 225 साल के विश्मी थी तो सब मुझे यही लगा था कि मेरे पिता जी ने द बनाया गया जो की हुली करसे अबैद है मैं एहां आया नहीं फिर भी मैं और सशनकार्ट है डाव फैमिली घर का मुखिया करके बनाया गया इसमें वहां के पुराने से कभी मुझे तम मालूम पड़ा जब मुझे सरकारी दस्तावाज में वो मुझे मिला 40 सा आया नहीं हूँ तो मैं रसन कार्ड बनाऊंगा कैसे जो वीडियो और पुराने जो सेकेटी देगोपाल मिस्रा मैंने उनके नाम की सिकायद भी की है और उनोंने ही सब हर काम गलत काम करवाया है और उनको गला ठंक से आधार कार्ड पैं कार्ड और वोटर आइडी बनाया हूँ है हकीकत ए है ति आधार कार्ड पैं कार्ड तो हमारे देश में मंगला देशी आतंग wordी भी बना लेते हैं आप सर आप कहीं पूछ लिए मैं 45 साथ से उस गर में गया है नहीं हूँ सर अगर कोई वकादे में 45 साथ से गया हूँ तो सर आप मेरे उपर उचित करवाई सरकार करें मुझे कोई दिखाए जाने वाले सभी न्यूस से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूले धन्यवाद